नमस्कार, UNKI KALAM MERI AAWAJ में आप सभी का स्वागत है। बड़ों को प्रणाम और छोटों को बहुत सा प्यार। चलिए सुनते हैं कहानी London Ki Ek Raat का अगला भाग। कैसी है? विली ने धीरे से उसके बालों को झिझोड़ दिया। वह हंस रही थी। यह बहुत खराब है, है ना? उसने हंसते हुए कहा और पहली बार मुझे लगा जैसे उसकी आंखें सोती जागती गुड़िया सी है, जो सिर पीछे होते ही मुन जाएगी और सीधा होते ही खुल जाएगी। नाचोगे? मैं भी विद हर, विली ने कहा। वे दोनों घूम रहे थे, बहुत ही हल्के स्टेप्स के संग। जब जिसका चेहरा मेरे पास आता वह मेरे कानों में कह देता, इसके हमजोली वहाँ बैठे हैं, मर जाएंगे मुझे इसके संग देखकर, विली ने कहा। तुम नाचोगे नहीं? मे बी विद मी, लड़की ने कहा। वह इटालियन मना करता था। मैंने विली से कहा। मरने दो उसे, विली ने कहा। ऑर्केस्ट्रा की उस घिसी पिटी धुन में जाने कैसे मोत्सार्ट के लिटिल नाइट्स म्यूजिक की हल्की सी आवाज़ ऊपर तिर आती थी, महज आधे मिनट के लिए, और तब मुझे लगता था जैसे किसी ने मेरी सांस को धागे की तरह उंगली में लपेट कर खींच लिया हो। जिन पियोगे? पैसे यह देगी, विली ने धीमे स्वर में फुसफुसाते हुए कहा। मे बी विद मी, लड़की ने वैसे ही उदासीन स्वर में कहा। इससे पहले कि मैं कुछ कह पाता, नाचते हुए जोड़ों की भीड़ उन्हें मुझसे बहुत दूर घसीट ले गई। वे अचानक आंखों से ओझल हो गए। मेरा सिर अब भी घूम रहा था, किंतु यह चकराहट वैसी नहीं थी जैसी टॉयलेट जाने से पहले। अब इस चकराहट में एक विचित्र सा हल्कापन था, जैसे धुंध की जगह वहाँ सिर्फ छितरे बरसे हुए बादल हों और असीम खुलापन हो। भीड़ के भीतर रास्ता टटोलने सुगम नहीं था। बेसमेंट की सीढ़ियों के पास आकर मैं रुक गया। एक अदम्य इच्छा हुई वहीं सीढ़ियों पर लेट जाने की, सो जाने की। हेलो, मेरे हाथ को किसी ने जकड़ लिया था। पीछे मुड़कर देखा, पब का मालिक इटालियन खड़ा था। शायद वह दूर से भागकर मेरे पास आया था। हाथों पर कमीज की मुड़ी हुई बाहें लटक आईं। वह हाफ रहा था जैसे आसपास की हवा उसके सांस लेने के लिए बिल्कुल नाकाफी हो। सुनो, वह तुम्हारा दोस्त है? मैंने कंधे सिकोड़ लिए। क्या तुम उसे यहां से नहीं ले जा सकते? मेरा मतलब है इस जगह से। हमारे चारों ओर नाचते हुए लोगों का दायरा काफ़ी बहुत तंग हो जाता, कभी एकदम फैल जाता। बैंड के आगे कोई व्यक्ति लाउडस्पीकर को दोनों हाथों से पकड़कर गाने लगता। हम दोनों के बीच हमारी निगाहों के अलावा कोई और नहीं था।
तुम क्यों नहीं कह देते? मैंने कहा। मैं उससे कुछ भी नहीं कह सकता, वह मेरी बात कभी नहीं मानेगा। लेकिन क्यों? वह यहाँ क्यों नहीं रह सकता? यह जगह उसके लिए ठीक नहीं है। एक अवश्य सी कातरता उसके स्वर में उभर आई। मैं उसे पहले भी कई बार मना कर चुका हूँ। मेरे मन में फिर इच्छा हुई वही सीढ़ियों पर लेट जाने की। देखिए, मैं कुछ भी नहीं कर सकता। हमारी मुलाकात कुछ घंटे पहले हुई थी। आप विश्वास नहीं करते। एक क्षण के लिए मुझे उसके दयनीय चेहरे से घृणा हुई, जैसे मैंने किसी गिलगिली सी चीज़ को छू लिया हो। मैं उसे ठीक से भी नहीं जानता, यह भी नहीं जानता कि उसका पूरा नाम क्या है। मैंने कुछ इस तरह कहा जैसे ज़िंदगी में पूरा नाम जानना बहुत महत्वपूर्ण हो, जैसे उसके बिना कुछ भी नहीं हो सकता। एकाएक उसने मेरे दोनों हाथ पकड़ लिए। वह बिल्कुल मेरे पास सरक आया। तुम तुम यहीं रहोगे? हाँ, मैंने सिर हिलाया, जब तक तुम बाहर ना फेंक दो। उसकी पकड़ ढीली हो गई, किंतु उसकी आंखें अब भी मुझे टटोल रही थीं। मैं सीढ़ियां चढ़ने लगा। मुझे बराबर यह लगता रहा कि अब भी उसने मुझे पीछे से पकड़ रखा है। हे ईश्वर, मैं एक सिगरेट पी सकता। लगता है मैंने एक मुद्दत से सिगरेट नहीं पी। जब मैं धक्के खाता और अपनी सामर्थ्य के अनुसार दूसरों को धक्के देता हुआ अपनी मेज़ के पास पहुंचा तो जॉर्ज सबके प्रति तटस्थ होकर सो रहा था। उसका सिर मेज़ के किनारे पर टिका था। उसकी देह कुर्सी पर सिकुड़ गई थी। अधमुदी आंखों के बीच सफ़ेद पुतलियां मैली रुई के फाहों सी उभर आई थी। पहले मुझे भ्रम हुआ कि वह मुझे देख रहा है, जो सच नहीं था। उसके होठों के कोरों पर थूक बह आया था। चाक की महीन रेखा सा, सूखा और सफ़ेद, जो मैंने रुमाल से सबकी आंख बचाकर पोंछ दिया। उस रात पहली बार मुझे लगा कि वह उम्र में बहुत छोटा है, हास्यपद रूप से छोटा और अनजान। मेरा गिलास खाली था। मैंने थोड़ी सी लागर उसके गिलास में अपने गिलास में उड़ेल ली। एक क्षण के लिए लगा जैसे वह अधमुखी आंखों से मुझे देखता हुआ मुस्कुरा रहा है और उसमें हल्का सा व्यंग छिपा है। शायद बन रहा है, मैंने सोचा। सो नहीं रहा और मुझे देख रहा है, लेकिन शायद यह भी मेरा भ्रम हो, मैंने सोचा और पीने लगा। फिर मुझे कुछ अकेला सा लगा। सोचा अपने मित्र को टेलीफोन कर दूं, हो सकता है उसकी गर्लफ्रेंड अब तक चली गई हो और मैं उसके कमरे में सो सकता हूँ। लेकिन यदि वह हुई तो उसे बुरा लगेगा। इसे उठा दूं या कब तक ऐसे सोता रहेगा? मैंने सोचा, इतनी उम्र में घर से भाग आया है और अब अब सो रहा है।
मुझे एक बहुत पुरानी बात याद आई। यूरोप आने से पहले वह घर में आखिरी रात थी। माँ बार बार उठती थी और पानी पीने के बहाने मुझे देखती थी। अपने घर की छत पर मेरी आखिरी रात थी, वह जुलाई की रात, और मुझे दूसरे दिन चले जाना था और बाबू मेरे बिस्तर के पास खड़े रहे थे। सोचा था मैं सो रहा हूँ। मैं सब कुछ देख सकता था। वैसे भी हमारे शहर में जुलाई की रातें बहुत उजली होती थी। आंखें मूंद भी लो तो भी सब कुछ दिखता था। फिर सहसा इच्छा हुई कि मैं बाहर चला जाऊं। यह बहुत आसान था। पहले मैं अपनी कुर्सी से उठ खड़ा हुआ, फिर दरवाज़ा खोलूंगा और बाहर चला आऊँगा। जस्ट टू कम आउट, यह बड़ी बात है, मैंने सोचा। उसके मुंह पर थूक फिर बह आया था, होठों से बहता हुआ ठुड्डी तक, जहां नीले कांटों से बाल उगाए थे। मैं रुमाल से फिर उसका मुंह पोंछ देता हूँ। आवाज़ें, एक बदहवास सी चीख, बेसमेंट की दीवार पर छाएं डोलती जाती हैं, एक भयंकर दुस्वप्न सी, कुर्सियों को खींचने की आवाज़, अटपटी सी हंसी, लेकिन है कुछ नहीं। मैं उठता नहीं। गिलास में अब भी लागर बची है और मैं उठ नहीं सकता। और तब अचानक उस क्षण मुझे अपने में एक अजीब सी शांति महसूस होती है, घनी चिलचिलाती गर्म रेत के अंतहीन फैलाव सी, और मैं उसे पकड़े रहता हूँ। Just to come out, just to. मैं पूरी शक्ति से जॉर्ज को झिझोड़ने लगता हूँ। वह एकदम हड़बड़ा कर उठ बैठा और विमूढ़ भाव से मुझे देखने लगा, कुछ कुछ उस ट्रेंड जानवर की तरह जो ऐन मौके पर अपना पाठ भूलकर आसपास खड़े तमाशबीनों को देखने लगता है। फिर सहसा उसकी आंखें अजीब सी आतंकग्रस्त हो गईं। बात क्या है? चलो यहाँ से चलना होगा। लेकिन क्या अभी? वह कुछ भी नहीं जानता। मैं जल्दी में निश्चय नहीं कर पा रहा था कि क्या उसे कुछ भी बताना उचित होगा। क्या मैं सो गया था? उसने पूछा। ना जाने मेरे चेहरे पर क्या था कि वह एकाएक शंकित सा हो उठा। यह शोर कैसा है? उसका चेहरा बिल्कुल वैसा हो गया जब हम सोडा फैक्ट्री के बाहर अंधेरे में खड़े थे। अब वह घड़ी कितनी दूर लगती है और कितनी अप्रासंगिक। हमें चलना होगा बाहर। बाहर लंदन की रात है, हमारी प्रतीक्षा करती हुई, हमें निगल जाने के लिए आतुर। विली कहाँ है? हम उसके बिना नहीं जा सकते। वह वह आ नहीं सकता। पब का दरवाज़ा खुलता है। कुछ लोग हड़बड़ा कर भीतर घुसते हैं।
They are there, the damn. एक बहुत ही भद्दी गाली और आवाज़ें, मक्खियों की भिनभिनाहट की मानिंद अर्थहीन। मैं उसका हाथ पकड़कर घसीटता हूँ। मैं जाऊंगा नहीं। तुम पागल तो नहीं हो? वे कहाँ हैं? वे? मैं गुस्से में उसे उठा देता हूँ। वह बिल्कुल मेरे सामने खड़ा है। बताओ वे कौन? मैं उसके कंधे हिलाता हूँ और वह, बोलो वे कौन? यू आर ड्रंक, उसने कहा और एक झटके में अपने को छुड़ा लिया। शायद यह सच है, मैंने सोचा। शायद मैंने बहुत पी ली थी। इस ख्याल से मुझे बहुत सांत्वना मिली है। तुम यहीं रहोगे? मैं कहीं भी रहूं, उसने कहा। सुनो, मैं बीच की कुर्सी हटाने की चेष्टा करता हूं। यू आर ड्रंक. वह पीछे हट गया। मैं जाने लगा। वह भी, लेकिन मुझसे अलग। लगा जैसे यह कोई खेल है जिसमें दो व्यक्ति आंखों पर पट्टी बांधकर चलते हैं और वे समझते हैं कि वे एक दूसरे से दूर जा रहे हैं, लेकिन दरअसल वे एक दूसरे के निकट सरकते आते हैं। दरवाजे की तरफ पहले मेज़ें आती हैं, अधजली सिगरेटों के टोटे, खाली गिलास और बोतलें, कुर्सियों पर रखे शाम के अखबार, फर्श के एक कोने में गिरी हुई लिपस्टिक की डिब्बी जिसे हड़बड़ाहट में कोई स्त्री उठाना भूल गई थी। और मुझे लगा जैसे कोई घटना अचानक हुई होगी, बिल्कुल अप्रत्याशित रूप से, और सब लोग बिना किसी तैयारी के भागती भीड़ के भंवर में फंस गए होंगे। विली कहाँ है? और यह इटालियन? आगे सोचना नहीं हुआ। दरवाज़ा झपाटे से खुला और मुझे लगा जैसे एक झटके से जॉर्ज मुझसे अलग हो गया है। आखिरी लम्हे में या सबसे शुरू के लम्हे में मैंने कोशिश की कि उससे अपने से जकड़े रखूं, जैसे यह अपने में एक महत्वपूर्ण चीज़ है, किंतु मेरा सिर सनसनाता हुआ नीचे की तरफ घूम गया। जो हाथ मैंने जॉर्ज को पकड़ने के लिए फैलाया था वह मुड़ता गया। छत ना, यह छत नहीं है, सिर्फ रोशनी है, एक अजीब ढंग से झूलता हुआ बल्ब, और मेरी बाँह मुड़ती गई। डोंट लेट देम एस्केप, एक फुत्कारिता सी आवाज़। फिर वह भी नहीं, और वह एक तख्ते की तरह कांप रही थी और उसे मैं देख सकता था कांपते हुए, जैसे वह मेरी बाँह न हो, कोई कसता जा रहा है आखिरी बिंदु तक, और वहां पहुंचने से पहले ही टूट जाती है समूची देह में। ना, यह पीड़ा नहीं है, पीड़ा की एक सीमा होती है और उसके परे उसकी पहचान खत्म हो जाती है।
I say leave him alone. यह क्या इटालियन की आवाज़ है? मुझे हल्का सा आश्चर्य होता है। मेरे ऊपर झुके हुए चेहरे एक एक करके उठ रहे हैं, लेकिन मैं उन्हें देख नहीं सकता, सिवाय उनकी गर्म सांसों के, जो गर्दन को बार बार छू जाती हैं। फिर वह भी नहीं। तुम उठ सकते हो। मैं अपनी बाह को देखता हूँ। वह फर्श पर पड़ी है। आश्चर्य है, वह अब तक मुझसे जुड़ी है। मैं बैठ गया हूँ। फिर अनायास मेरे हाथ गालों पर चले जाते हैं। वे गीले हैं। वे आंसू हो सकते हैं। इस पर मैं विश्वास नहीं कर सका। वे बेहुदा ढंग से खुद ब खुद निकल आए थे और मुझे पता नहीं चला था। कुछ उस व्यक्ति की तरह जो सुबह अपने बिस्तर को गीला पाता है और विश्वास नहीं कर पाता कि उसने ही कुछ पियो। इटालियन मेरे इर्द गिर्द मंडरा रहा था। विली कहाँ है? मैंने पूछा। वे उसे मार डालेंगे। मैंने तुमसे क्या कहा था? उसका गला अजीब ढंग से रुंधा गया था। क्या कहा था? मुझे अब तक कुछ भी नहीं आता। तुम्हें मालूम है, तुम अगर उसे अपने संग ले जाते तो कुछ भी नहीं होता। कुछ भी नहीं होता, लेकिन जो हुआ है इसे कोई रोक सकेगा? यह कोई भी नहीं जानता। अब मैं जाऊंगा, मैंने कहा। कहाँ? इटालियन दरवाजे के सामने खड़ा था। कहीं भी। बाहर चारों ओर देखा, जॉर्ज कहीं भी नहीं था। मुझे हल्की सी खुशी हुई। बाहर इटालियन को शायद विश्वास नहीं हुआ। वह शायद निश्चय नहीं कर पा रहा था कि किस सीमा तक मैं पी चुका हूँ, किस सीमा तक वह मुझे गंभीरता से ले सकता है। इस समय नहीं, वे बाहर खड़े हैं। सुनो, मैंने बहुत सहज भाव से कहा, मैं कुछ भी नहीं करूँगा, मैं सीधा घर चला जाऊँगा। कैसी बात करते हो? इस बार वह एकदम भभक सा उठा। वे जानते हैं तुम विली के संग आए हो, तुम उनसे बचकर नहीं जा सकते। बहस करना व्यर्थ था, वह मानेगा नहीं। बाहर एकाएक कोलाहल बढ़ गया है। एक क्षण के लिए टेढ़ी सी उमठन मेरी पीठ पर सरकने लगती है, बर्फ के डले की तरह। इसे मैं पहचानता हूँ। डर है, बहुत शुरू का डर, अपने में बिल्कुल नंगा, बिल्कुल नीरव। मुझे लगा जैसे मैं मुस्कुरा रहा हूँ। देखो, तुम मुझे एक छोटी विस्की दे सकते हो? वह कुछ देर तक मुझे घूरता रहा। आगे घिसट आया था। हम दोनों के चेहरे पास थे कि बाहर के शोर के बावजूद मैं उसकी सांसों को सुन सकता था। तुम जाओगे नहीं? संदेह और अनिश्चय से उसका स्वर एक तनाव में खींच आया था। मैं पागल नहीं हूं। वह कुछ देर तक चुपचाप मुझे घूरता रहा। तुम्हें यहां छोड़कर मैं नहीं जा सकता, उसने कहा।
एक बारगी जी में आया कि मैं उसके पसीने में लथपथ गोल मोल गदराए चेहरे को अलग अलग हिस्सों में तोड़ दूं, किंतु मैं वैसे ही मुस्कुराता रहा। मैं यहीं रहूंगा, तुम्हारे लिए नहीं तो विस्की के लिए। तुम मेरा इतना भी विश्वास नहीं करते? इस बार उसके होंठ एक अप्रत्याशित हंसी में फैल गए। उस हंसी में एक विवश निरीहता छिपी थी, मानो वह हंसकर खुद अपने को विश्वास दिला रहा हो कि उसने मुझ पर विश्वास कर लिया है। वह काउंटर की ओर बढ़ा, जहां विभिन्न शराबों और बियर की बोतलें रखी थीं। वह बार बार पीछे मुड़कर मेरी ओर देख लेता था। मैं खड़ा रहा। स्कॉच की बोतल उसने काउंटर पर रख दी, फिर मेरी ओर देखा, जैसे हम दोनों के बीच कोई रहस्यमय समझौता हो। हमारा मौन जैसे इन आवाज़ों से बड़ा था जो लहरों की मानिंद उठती थी, एक दूसरे से उलझी हुई उठती थी, दरवाज़ों से टकराती थी और फिर अंतहीन अंधकार में बिखर जाती थी। वह गिलास धो रहा था। पंप से बहता पानी और चमकीले ग्लास पर फिसलती हुई उसकी एक एक बूंद। मैं उन बूंदों को देखता रहा और मुझे बराबर महसूस होता रहा कि मैं उल्टी करूंगा। मैं नंगे कांच पर बहते पानी को नहीं देख सकता। मेरे भीतर एक अजीब सी झुरझुरी फैलने लगती है। मैं आगे बढ़ता हूँ दरवाजे की तरफ। उसकी पीठ अब भी मेरी तरफ थी। पंप से बहते पानी की आवाज़ मेरे दिल की धड़कन को ढकती रही और तब उस लम्हे अचानक मुझे लगा जैसे अब मैं चाहूँ तो भी नहीं मुड़ सकता, जैसे खुद मेरा अपनी टांगों पर अप, अपने पर कोई नियंत्रण नहीं रहा था, जैसे मैं खुद अपने से मुक्त हूँ। और दरवाज़ा खुल गया। दूसरे क्षण मैं बाहर था, बाहर अंधेरे में। जस्ट टू आउट, मैंने अपने से कहा। वह गर्मियों की एक खुली और नरम रात थी। एक विराट बनैले जंतु की तरह खामोश, जो दिन भर की थकान के बाद अपनी मांद में समूची देह फैलाकर सो गया हो। पसीना सूख रहा था। मैंने भरपूर सांस ली। एक बार, दो बार हल्का सा पछतावा होता है। मैं विस्की छोड़कर चला आया था। इस समय यदि वह मेरी देह के भीतर होती, मैं फिर सांस खींचता हूँ। काश मैं एक सिगरेट पी सकता। मैं बड़ी सड़क छोड़कर एक संकरी लेन में चला आया हूँ। अक्सर गलियों के नुक्कड़ पर सिगरेटों की ऑटो मशीनें लगी रहती हैं। Here he is the son of a witch. मैं रुक जाता हूँ। ना, यह डर नहीं है। मैं बहुत शांत हूँ। सिर्फ एक ठंडी सी चीज़ मेरी रीढ़ की हड्डी पर फिसल रही है, एक गिलगिली छिपकली की तरह तटस्थ।
वे वहाँ थे। दीवार से सटी छाएं आगे सरकती हैं। होल्ड हिम! एक फटी सी चीख और मैं अचानक पीछे मुड़ गया हूँ। एक सरसराती सी हवा मेरे बगलों के बीच से निकल जाती है। God damned nigger, wait, just wait. वह पीछे से आया था। मुझे पता भी नहीं चला कि मेरा सिर पीछे की ओर मुड़ता गया है। एक क्षण और और मैं दो हिस्सों में बट जाऊंगा। काश मैं उसके चेहरे को देख पाता। हाथ है जो नम है। मैं अपनी कनपटियों में सरसराता खून सुन सकता था। मैं थोड़ा सा हिलता हूँ और कुछ आगे की तरफ घिसट आता हूँ। वह भी मेरे संग घिसट आता है। यह कोई अन्य व्यक्ति है। इसने सिर्फ मेरे हाथ जकड़ रखे थे। एक क्षण के लिए मुझे गहरा आश्चर्य होता है। यह क्या मेरी देह है जो इस तरह थरथरा रही है? You shitting swine! मैं एक झटके से अपने को खींचता हूँ, लेकिन मेरे बाल, मेरे बाल उनके हाथों में फंस गए हैं। उसकी नंगी बाह मेरे मुंह के सामने हिलती है और अनायास मैं अपने दांत उसमें गड़ा देता हूँ। ओह, लीव झट बगर। एक टूटती सी सांस वह मुझे हिलाता है, एक बार, दो बार और हर बार मैं शराबी सा उसकी बाह पर झूल जाता हूँ। Leave him alone, you son of a white whore. क्या यह विली की आवाज़ है? मैं पूरी शक्ति से चीखने की चेष्टा करता हूँ, किंतु सिवाय एक भयावह घुर्र घुर्र के मेरे मुंह से कोई भी स्वर नहीं निकल पाता। और तब सहसा मुझे लगा उसकी पकड़ ढीली पड़ गई है। मैं अपने को उठा सकता हूँ। मेरी आंख खुलती है। अंधेरे का एक नीला दरिया मेरे सामने से गुजर जाता है और उसके परे लाल, हरे, गुलाबी धब्बे तिरते जाते हैं। मैंने इन्हें कभी देखा है, मुद्दत पहले कभी देखा है। जैसे यह कोई पहचाना सा दुस्वप्न है जिसे मैं दोहरा रहा हूँ, शुरू से अंत तक। मुझसे दो गज के फासले पर वह खड़ा था, गली की दीवार से सटा हुआ। एक क्षण के लिए विश्वास नहीं हो सका कि वह विली है, वही व्यक्ति जिसके संग कुछ देर पहले मैं लागर पी रहा था। किंतु क्या वह मुझे पहचान सकता है? और वह ब्लॉन्ड लड़की और जॉर्ज, क्या वे स्मृति के घेरे से बाहर कहीं रात में डूब गए हैं, हमें यहां छोड़कर, जो इस क्षण खुद अपने को नहीं पहचान पाते? सिर्फ दो गज और बीच का अंधेरा, भीड़, आधा चेहरा और एक लंबा युवक जो विली पर झुका है। विली की कमीज का कॉलर हाथ में पकड़कर वह उसे दीवार के पास घसीट लाता है। खटाक खटाक।
वह स्कार्फ फूल जाता है। स्कार्फ जो उस लंबे व्यक्ति ने गले में बांध रखा है, रंगीन, उस पर गुलाब के फूल छपे हैं। गुलाब के फूल और खून जो विली के होठों से फिसलता हुआ उसकी गोटी तक बह आया है। एक क्षण के झलमले में सब कुछ उभर आया है। आवाज़ें, पसीना, लेन की खट्टी सी गंध और हंसी। और तब वहां आया था एक ठिगना सा व्यक्ति जो अभी तक भीड़ के अंधेरे में छिपा था। उसकी घनी भौहों के बीच छोटी अस्थिर आंखें चमक रही थीं। भौहों के बाल इतने लंबे और घने होकर उसकी आंखों पर झुक आए थे कि लगता था जैसे उसने अपने चेहरे पर किसी कुत्ते का मास्क पहन रखा हो। वह बहुत ही धीमे कदमों से विली की ओर बढ़ रहा था। कहाँ गई तुम्हारी डार्लिंग? उसने झटके से विली की ठुड्डी को ऊपर उठा दिया। बोलो, कहाँ गई? हर बार कहाँ गई कहते समय वह विली के सिर को दीवार पर ढकेल देता था। हर बार विली की देह एक शराबी की तरह झूम जाती थी और वे हंस रहे थे। बैश हिम there, दूसरे ने अपने की ओर इशारा किया। खट खट सिर के दीवार से टकराने की आवाज़, खट खट मेरे दिल की पगली ज्वरग्रस्त धड़कन, पसीने और खून से लिथड़ी विली की कमीज और एक अनवरत कभी न खत्म होने वाली खट खट और एक भूतैली सी हंसी। बोलो, कहाँ गई? Speak up, speak, speak you filthy. हा हा हा। खट खट खट। स्कार्फ में झूलते हुए रंगीन गुलाब के फूल। मुझे अब कुछ भी याद नहीं। सच पूछो तो मुझे यही नहीं मालूम कि मैं स्वयं चिल्लाया था या कोई बाहर की चीख मुझे सहसा झिझोड़ गई थी। नहीं, आज भी मैं विश्वास नहीं कर पाता कि वह भयावह चीख मेरे गले से निकली थी। मुझे सिर्फ इतना भर लगा था कि मेरी सांस एक अंधे चिमगादड़ की तरह मेरी छाती की दीवार से टकराती हुई बेतहाशा फड़फड़ाने लगी थी और मैंने एक धक्के से उन दोनों हाथों को अपनी गर्दन से छुड़ा लिया जिन्होंने अब तक मुझे रोक रखा था। सिर्फ दो गज और बीच का अंधेरा। मैं विली की तरफ बढ़ा था। मैं उससे कुछ कहना चाहता हूँ, उसे छूना चाहता हूँ। मुझे लगता है यह बहुत महत्वपूर्ण है। बीच का अंधेरा और वे ठंडे हाथ और तब वह चीख। मेरा सिर उस अदृश्य व्यक्ति की ठुड्डी से टकराया था जिसने मुझे बीच में पकड़ लिया था। दूसरे हाथ से उसने मेरा चेहरा भींच लिया।
मेरा मुंह उसकी कमीज पर घिसटता गया। I will teach you how to run, bastard. ना जाने क्यों मैं अपनी टांगों को बेतहाशा मिर्गी के मरीज की तरह हवा में घुमाने लगा। कुछ नहीं होगा, मैंने सोचा, वह मुझे छोड़ेगा नहीं। और तब मुझे लगा जैसे अब मैं सांस नहीं ले सकूंगा। किंतु यह गलत था। हर दूसरी सांस पहली सांस के गिरफ्त से अपने को छुड़ाकर ऊपर आती थी और फिर मुझसे चिपक जाती थी और मैं सोचता था यह आखिरी है। लेकिन तीसरी सांस फिर छटपटाते हुए अपने को दूसरी सांस के पिंजरे से छुड़ा लेती थी और मुझे आश्चर्य हुआ कि कोई भी सांस पीछे रहकर आखिरी नहीं बनना चाहती थी। और तब एक भयंकर सी खुशी ने मुझे अपने में लपेट लिया, जैसे मैं अब तक सिर्फ इस लम्हे के लिए जी रहा था और अब वह आ गया है और आने वाली घड़ियों में कोई भी ऐसी चीज़ नहीं होगी जिसके मानी वही होंगे जो पहले थे। कोई भी डर पहले जैसा डर नहीं होगा। मैं भूल गया था कि मैं अकेला हूँ। मैं सिर्फ यह जानता था कि वे मुझे अकेला नहीं छोड़ेंगे और मैं बच नहीं सकता। और उस रात मुझे पहली बार लगा कि अकेला होना ही काफ़ी नहीं है। काफ़ी नहीं है क्योंकि वे हर जगह हैं और यह मैं जानता था। सिर्फ यह नहीं जानता था कि एक दिन वे मुझे पकड़ लेंगे। अब वह पहले जैसा आकारहीन नहीं था, वह डर। अब वह ठोस था और सीमित था, उतना ही जितना मैं हूँ। अब हम दोनों अंधेरे में जानवरों की तरह सांस ले रहे थे और मुझे लगा जैसे मैं आखिर तक अपनी टांगों को इसी हवा में घुमाता रहूंगा। Oh dear, how funny it is, how funny. कोई हंस रहा है। क्या यह मैं हूँ? हंसी जिसकी कोई आवाज़ नहीं। घूंसे, गालियां और फिर वही हंसी। वे मुझे घसीटते ले गए गली के कोने तक। मैं उठने की कोशिश करता हूँ और बैठ जाता हूँ। फिर इच्छा होती लेट जाने की, वहीं सड़क पर। लेकिन आंखें बंद करते ही लगता है जैसे और चीज़ एक ज्वार की तरह ऊपर उठती है। मेरी टांगों में, छाती में, बाहों के जोड़ों में उठती है और बह जाती है। क्या यह पीड़ा है? और मुझे हल्का सा आश्चर्य होता है कि मैंने ज़िंदगी के इतने बरस बिता डाले और कभी इसे नहीं जाना। लगता है मेरी चेतना ने इस पीड़ा का एक छोर पकड़ लिया है और घिसटती जा रही है। कभी सिर्फ चेतना रह जाती है, पीड़ा से अलग। तब लगता है जैसे मैंने कुछ खो दिया है। बारिश की शाम है और मैं दोबारा अपने शहर की सड़क पर एक सिरे से दूसरे सिरे तक भाग रहा हूँ। एक छोटा सा खोखल मेरे सामने खुल गया है और एक उत्कट भयंकर सी आकांक्षा मन में जगती है उसमें छिप जाने की, जैसे उसमें छिप जाने से ही सब कुछ सुलझ जाएगा, सब कुछ बहुत सहज हो जाएगा। लेकिन यह खोखल नहीं है, यह पीड़ा है जो बराबर बराबर से बट गई है मेरी देह के विभिन्न अंगों में। बिल्कुल नए किस्म का दर्द जो अपने में संपूर्ण है और जिसे आज तक मैंने नहीं पहचाना। How funny it is, how wonderful funny. बीच बीच में चेतना का पर्दा खुल जाता है और मुझे आश्चर्य होता है कि यह मैं हूँ, और मुझे सहसा विश्वास नहीं होता कि मैं बाहर आ गया हूँ, अपने से बाहर जहाँ मुझे कोई नहीं बचा सकता, अंधेरे से बाहर जहाँ वे हैं। वह शुरू अगस्त की एक रात थी। वे मुझे गली के एक गंदले खामोश कोने में छोड़ गए थे। कितनी देर तक मैं वहाँ पड़ा रहा, मुझे कुछ भी याद नहीं। बीच बीच में मेरी आंखें खुल जाती थीं। एक पतली और पारदर्शी धुंध के पीछे लंदन का आकाश घिर आता था। फिर आंखें मुद जाती थीं और मुझे लगता था जैसे मैं एक धुंध को छोड़कर दूसरी धुंध में सिमट आया हूँ। कितनी देर ऐसे ही रहा, फिर मैं सतर्क हो गया। पैरों की आहट मेरे पास चली आई थी, बहुत मंद गति से। मैं ऊँघने लगा था, शायद यह सपना हो। देर तक मालूम नहीं हो सका कि कोई बराबर मेरे कंधों को हिला रहा था। क्या ज़्यादा चोट आई है? नहीं, ज़्यादा नहीं। आंखें खुल गईं। मेरे ऊपर जॉर्ज का चेहरा झुका था। लागर की हल्की सी गंध मुझे छू गई। ना जाने क्यों उस गंध के संग एक दूसरी स्मृति उभर आई। मोत्सार्ट के सेरेनाड की एक बहुत पुरानी ट्यून, ट्यून भी नहीं, महज एक टूटी टहनी सी थिरकन, जिसे कुछ घड़ियों पहले पब में अचानक पहचाना था। तुम यहाँ हो? मुझे मालूम था वे तुम्हें यहाँ लाए हैं। मैं देख रहा था, उसने कहा। विली कहाँ है? Let him go to hell. अगर वह नहीं होता तो कुछ भी नहीं होता। क्या कुछ नहीं होता? अचानक बड़ी सड़क से एक कार गुजर गई। हमारी आंखें चौंधिया गईं। मेरा ध्यान पहली बार अपनी ओर खींचाया। कमीज़ का कॉलर ऊपर से फट गया था। पैंट पर गर्द, धूल और बियर के धब्बे थे और मुझे लग रहा था कि बदन के पसीने से चिपकी मेरी बनियान से एक बोझिल गीली गीली सी भाप निकल रही हो। तुम वापस क्यों आए? मैं भीतर आना चाहता था तुम लोगों के पास, लेकिन तुम जानते हो।
It is all right George, मैंने उसे बीच में ही रोक दिया। मेरे मुंह का स्वाद एकदम कसैला सा हो गया, जैसे मैं एक लंबे बुखार के बाद उठा हूँ। पास ही लैम्प पोस्ट का पीला दायरा था। मैंने उसके बीचों बीच थूक दिया, बिल्कुल लाल, जैसे पान की पीक हो। यह खून है। मुझे बहुत अजीब सा लगा। मैंने एक बार फिर थूका। इस बार अपने खून को दोबारा देखने का लोभ संवरण ना कर सका। तुम्हें ज़्यादा चोट तो नहीं आई? जॉर्ज ने कहा। उसके स्वर में एक बंधी बंधी सी कुंठा थी। मुझे वह कुछ अजीब सी लगी। मैं चुप रहा और फिर खड़ा हो गया। एक क्षण तक गली की दीवार से मेरा सिर टिका रहा। खट खट खट। अब भी वह आवाज़ मेरी नसों के बीच फड़फड़ा रही थी। हम चुपचाप ट्यूब स्टेशन की ओर चलने लगे। मेरी जेब में अब भी दो शिलिंग पड़े थे। अनायास मेरी कांपती उंगलियां उन्हें सहला देती थीं। बाहर सड़क पर अगस्त के पत्ते थे। लंदन का धुआं रात के परे गिरता जा रहा था। तुम मेरा विश्वास नहीं करते, तुम समझते हो? जॉर्ज ने जबरदस्ती मेरा कंधा पकड़ लिया। इट इज़ ऑल राइट. मैंने उसका हाथ कंधे से अलग कर दिया। काश वह इस समय मेरे संग ना होता। हम ट्यूब स्टेशन की सीढ़ियां उतरने लगे। प्लेटफॉर्म उजाड़ पड़ा था। बेंचों पर इक्के दुक्के आदमी बैठे ऊँघ रहे थे। हमारे बिल्कुल पास खंभे की आड़ में एक जोड़ा दीवार से सटा था। लड़की अपने बालों पर बार बार हाथ फेरती थी। उसके सामने खड़ा युवक कुछ दबे स्वर में फुसफुसा रहा था। लड़की बार बार हंसने लगती थी और फिर चौंक कर दोनों ओर देख लेती थी। टिकट खरीदकर हम पास की खाली बेंच पर बैठ गए। तुम लंदन में ही रहोगे? वह चुप रहा। उसकी आंखें बत्तियों के परे अंडरग्राउंड की सुरंग पर थेरी थी। अंधेरी, सीली। लगता था सुरंग का अंधेरा ऊपर शहर के अंधेरे से कट गया हो, जैसे गंदेले पानी का ठहरा चह बच्चा हो। ना जाने विली कहाँ चला गया। विली? मैंने उसे देखा नहीं, उसने कहा। लेकिन तुम बाहर खड़े थे, तुमने अभी कहा था। मैंने कुछ भी नहीं देखा। हम फिर चुप हो गए, किंतु उस चुप्पी में एक बोझिल सा तनाव था, जैसे कोई चीज़ बार बार हमारे बीच आ जाती हो और हम बार बार उसे अलग ठेल देते हों। तुम समझते हो मैं झूठ बोल रहा हूँ? उसने कहा। मैं दूसरी ओर देखने लगा। तुम कुछ भी समझो, मुझे इसकी कतई परवाह नहीं, उसने कहा। डोंट बी सिली, मैंने कहा। तुम मेरा विश्वास नहीं करते। इस बार उसने मेरी ओर देखा। तुम सोचते हो मैं भाग गया था? उसके होंठ कांप रहे थे। Damn it, I say damn it.
उन्होंने मुझे पकड़ रखा था और मैं तुम्हारे पास। It is all right George? Oh no, it is not all right. वह जैसे चीख रहा हो। पास की बेंच पर ऊँघता हुआ आदमी उठ बैठा और हमारी ओर देखने लगा। जॉर्ज सुनो। मैंने उसके कंधे पर हाथ रख दिया। बेंच के हत्थे पर उसका चेहरा दोनों हाथों के बीच दबा था और बार बार हिल उठता था। I was afraid, terribly afraid. हम दोनों कांप रहे थे। अफ्रेड? मैं सामने देखता रहा। अंडरग्राउंड का अंधेरा जैसे धीरे धीरे हिल रहा हो, एक पर्दे के मानिंद जो अभी उठ जाएगा। मैं उस क्षण जॉर्ज से डरने लगा, खुद अपने से डरने लगा। मुझे लगा जैसे मैं अब कभी उसकी ओर नहीं देख सकूंगा। उस क्षण मैं कोई भयंकर चीज कर सकता था। मैं उससे बहुत कुछ कहना चाहता था, कुछ भी, किंतु अब हम दोनों एक संग होते हुए भी अचानक अकेले पड़ गए थे और वह रो रहा था और मैं कुछ भी नहीं कर सकता था। शायद इससे भयंकर और कोई चीज़ नहीं जब दो व्यक्ति एक संग होते हुए भी यह अनुभव कर लें कि उनमें से कोई भी एक दूसरे को नहीं बचा सकता। जब यह अनुभव कर लें कि बीती घड़ियों की एक भी स्मृति, एक भी क्षण उनके मौजूदा इस गुजरते हुए क्षण के निकट अकेलेपन में हाथ नहीं बटा सकता, साझी नहीं हो सकता। तब हम चौंक गए। दूसरे प्लेटफॉर्म पर वॉरेन स्ट्रीट जाने वाली ट्यूब आ रही थी। जॉर्ज को इसी में जाना था। हमारे आसपास की बेंचों पर ऊँघते हुए लोग सहसा उठ खड़े हुए। ट्यूब की तेज हेडलाइट ने न्यू एक्टन की अगली सुरंग का अंधेरा जरा पीछे खिसक गया। सीढ़ियों से कुछ लोग भागते हुए नीचे प्लेटफॉर्म पर उतर रहे थे ताकि वॉरेन स्ट्रीट जाने वाली आखिरी ट्यूब को पकड़ सकें। जॉर्ज खड़ा हो गया। उसने एक बार भी मुझे नहीं देखा और दूसरे क्षण भीड़ के संग वह भी ट्यूब की तरफ भागने लगा। ट्यूब के ऑटोमेटिक दरवाजे क्षण भर के लिए खुले और भीड़ को अपने भीतर निगल कर दूसरे क्षण ही बंद हो गए। पहियों की भड़बड़ाती आवाज़ धीरे धीरे मंद पड़ती गई और फिर सब पूर्णतः शांत हो गया। सुरंग के जिस अंधेरे को ट्यूब की हेडलाइट ने पीछे खिसका दिया था वह फिर वापस लौट आया। सिर्फ प्लेटफॉर्म की खुली छत के परे न्यू एक्टन की रोशनियां अंधेरे में चुपचाप झिलमिलाती रहीं। खंभे की आड़ में युवक ने कहा, अगली गाड़ी से, और उसे चूम लिया। लड़की की आंखें मुद गई। उसने देखा भी नहीं और मुझे लगा जैसे मुद्दत से मैंने सिगरेट नहीं पी।
आशा है कि आपको यह कहानी बहुत ही पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो एक लाइक करें, इससे मुझे प्रोत्साहन मिलता है। अपनों के साथ शेयर करें और अगर आप इस चैनल से जुड़ना चाहते हैं और इसी तरह की अच्छी अच्छी कहानियों को सुनना चाहते हैं तो इस चैनल से जुड़ना ना भूलें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलती हूँ एक नई कहानी या कविता के साथ। तब तक के लिए आप सभी का सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।